हेलो हेलो हेलो, आप सभी को डीके का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है आपके अपने best number 1 channel Shishodiya Vidyapeeth पर। हम लोग क्लास ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, स्थिर वैद्युतिकी वाला चैप्टर पढ़ रहे थे और इस चैप्टर के लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा है charge, charge की definition देखा है, charge का बिहेवियर देखा है और charge की प्रॉपर्टी भी हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप लोग जाकर के देख सकते हैं। ओके, तो हम लोग आज पढ़ेंगे charging by a body, charging of a body. एक बॉडी को charge कैसे किया जा सकता है, एक किसी भी बॉडी पर charge इंड्यूस्ड कैसे किया जा सकता है, इन चीजों के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। लास्ट लेक्चर में भी हम लोगों ने NEET और आईआईटी में आए हुए कम से कम 10 क्वेश्चन सॉल्व किए थे। आज के लेक्चर में भी हम लोग उसी तरीके से बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं जो कॉन्सेप्ट बुक में नहीं दिया हुआ होता है, यूट्यूब पर नहीं होता है, उन कॉन्सेप्ट को देखने वाले हैं। आप यहां से इस चैनल से physics पढ़ें और समझ में ना आए, ये तो असंभव है। चलिए हम लोग देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। Charging of a Body, किसी भी बॉडी को charge कैसे किया जा सकता है। किसी भी बॉडी को charge करने के तीन तरीके हैं, किसी भी बॉडी को आवेशित करने के तीन तरीके हैं। पहला है charging by conduction method, conduction method, friction method और Induction method. इन तीन मेथड से किसी भी बॉडी को charge किया जा सकता है। Charging by conduction, charging by friction, charging by induction, ये तीन मेथड हैं, तीनों यहां पर लिखे हुए हैं। चालन द्वारा, घर्षण द्वारा और प्रेरण द्वारा, इन तीन मेथड से किसी भी बॉडी को charge कर सकते हैं। ओके, अब पहला एक एक करके हमें तीनों को पढ़ना है। पहला मेथड है charging by conduction. Conduction method से कैसे हम charge कर सकते हैं, तो Conduction method से charge हम किन बॉडी को कर सकते हैं, किस तरीके की बॉडी को कर सकते हैं, तो Conduction method से सिर्फ कंडक्टर को ही charge कर सकते हैं, सिर्फ कंडक्टर में ही ये मेथड लागू होता है। इंसुलेटर में, डाईइलेक्ट्रिक मटेरियल में ये लागू नहीं होता है। किसमें लागू होता है? सिर्फ कंडक्टर में, सिर्फ चालक में ही ये लागू होता है। डाईइलेक्ट्रिक और इंसुलेटर में ये लागू नहीं होता है। तो इस मेथड से charging by conduction, conduction method से केवल कंडक्टर में ही हम, कंडक्टर बॉडी को ही हम charge कर सकते हैं, नंबर वन। दूसरा, सेम टाइप का ही charge हम लोग जनरेट कर सकते हैं। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही जनरेट कर सकते हैं, नेगेटिव है तो नेगेटिव ही हम लोग जनरेट कर सकते हैं। ये नहीं कर सकते कि हमारे पास पॉजिटिव charge है और हम नेगेटिव charge जनरेट कर दें, अपोजिट charge जनरेट कर दें, ये Conduction method से नहीं होता है।
एक क्वेश्चन NEET में पूछा गया था कि क्या हम पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट कर सकते हैं, तो इसका आंसर है यस, पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट किया जा सकता है, लेकिन उसी में आगे कंडीशन लगाया था बाय Conduction method. तो पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट किया जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge Conduction method के द्वारा जनरेट नहीं किया जा सकता है। इस चीज को आप लोग अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए कि पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट किया जा सकता है, मींस अपोजिट charge जनरेट किया जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge तो जनरेट किया जा सकता है, लेकिन Conduction method से जनरेट नहीं किया जा सकता है। क्लियर? यहां पर देखिए charging by Conduction में सबसे पहले मैंने लिख दिया है कि फॉर कंडक्टर ओनली, केवल कंडक्टर में ही ये लागू होता है, उसके अलावा नहीं होता है। फॉर कंडक्टर ओनली, केवल कंडक्टर बॉडी को ही हम charge कर सकते हैं। दूसरा, same nature of charge generate कर सकते हैं, same nature of charge generate कर सकते हैं, अपोजिट नेचर का charge जनरेट नहीं कर सकते हैं। किससे? Conduction method से। अपोजिट नेचर का charge हम कैसे जनरेट कर सकते हैं? पॉजिटिव है, नेगेटिव कैसे जनरेट कर सकते हैं? Induction method से, जो कि हमको लास्ट में पढ़ना है। Induction method से हम जनरेट कर सकते हैं, लेकिन Conduction method से हम सेम नेचर का ही charge जनरेट कर सकते हैं। ये बात क्लियर हो गई होगी। अब आप लोग इसको पढ़ना चाहो definition तो पढ़ लो, नहीं तो कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए एक बार पढ़ लेते हैं हम लोग। Conduction from a charged body, conduction from a charged body involves a transfer of like charges. केवल लाइक charge अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव को ही तो ट्रांसफर कर सकता है, नेगेटिव है तो नेगेटिव को ही तो ट्रांसफर कर सकता है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव को कहां से ट्रांसफर करेगा, तो लाइक चार्जेस को ही ट्रांसफर कर सकता है। A positively charged body can cause more bodies to get positive charge. अगर कोई पॉजिटिव charge बॉडी है तो दूसरी पॉजिटिव charge बॉडी को भी, तीसरी पॉजिटिव charge बॉडी, सॉरी, अगर कोई पॉजिटिव charge बॉडी है तो दूसरी बॉडी को भी पॉजिटिव charge दे सकता है, तीसरी बॉडी को भी पॉजिटिव charge दे सकता है, लेकिन अपोजिट charge जनरेट नहीं कर सकता। जैसे देखिए, मान लीजिए कि ये एक बॉडी है, इस पर पॉजिटिव charge है, इस पर क्या है, पॉजिटिव charge है, और ये एक कंडक्टर है, कंडक्टर है और न्यूट्रल है, इस पर कोई charge नहीं है, कोई charge नहीं है, ये अलग है, ये अलग है, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। इस पर charge है, इस पर charge नहीं है। लेकिन जब इन दोनों, ये दोनों किसके होने चाहिए, कंडक्टर ही होने चाहिए, क्योंकि लिखा हुआ है फॉर कंडक्टर ओनली। जब इन दोनों को आपस में कांटेक्ट मिलाते हैं, जब आपस में हम कांटेक्ट मिलाते हैं तो ये कंडक्टर है, इस पर जो charge है वो मूव करता है, तो charge यहां से यहां कुछ इस तरीके से ये मूव कर जाएगा। ये charge जो होगा वो दोनों बॉडी पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, दोनों बॉडी पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया। उसके बाद दोनों बॉडी को पकड़ करके अलग-अलग कर दिया गया। जब दोनों बॉडी को अलग-अलग कर दिया गया तो कुछ charge इस पर आ गया, कुछ charge इस पर आ गया।
कुछ charge इस पर आ जाएगा, कुछ charge इस बॉडी पर चला जाएगा। क्लियर? तो अब देखिए यहां अनचार्ज्ड बॉडी थी, इस पर कोई charge नहीं था, न्यूट्रल बॉडी थी, यहां पर चार्ज्ड हो गई। ये पॉजिटिव charge था तो इस पर भी पॉजिटिव charge हो गया। क्या charge बढ़ गया? नहीं, charge कंजर्वेशन लॉ को फॉलो कर रहा है। अगर यहां 10 कूलाम charge है, यहां 10 कूलाम charge है, तो यहां भी 10 कूलाम charge ही है, यहां भी 10 कूलाम charge ही है। मीन charge कंजर्वेशन लॉ को फॉलो कर रहा है। charge उतने ही हैं, लेकिन ये दोनों बॉडी पर charge अलग, दोनों बॉडी पर charge डिस्ट्रीब्यूट हो गए, वही उतना charge दोनों बॉडी पर डिस्ट्रीब्यूट हो गया। अगर ये 10 कूलाम charge था तो यहां भी 10 कूलाम है, यहां भी 10 कूलाम है, लेकिन यहां है तो 10 कूलाम। यहां एक क्वेश्चन बहुत मस्त बनता है, ध्यान से समझिए। यहां पर 10 कूलाम charge तो है, दोनों बॉडी का अगर देखा जाए 10 कूलाम charge तो है, दोनों को टच कराया गया, उसके बाद अलग कर दिया गया, कुछ charge इस पर आ गया, कुछ charge इस पर आ गया। किस पर charge ज्यादा आएगा, किस पर charge कम आएगा, कि दोनों बॉडी पर बराबर बराबर charge बन जाएगा? ये क्वेश्चन बनता है। और इसी क्वेश्चन से रिलेटेड एक आईआईटी में क्वेश्चन पूछा गया था। अभी बताता हूं मैं वो क्वेश्चन कि कैसा क्वेश्चन था। ये बॉडी है, ये बॉडी है, दोनों बॉडी को आपस में टच कराया गया तो कुछ charge इस पर है, कुछ charge इस पर है, क्या दोनों पर बराबर charge है? तो दोनों पर बराबर charge नहीं है, एक पर ज्यादा है, एक पर कम है। किस पर ज्यादा है, किस पर कम है? तो इस बॉडी पर charge ज्यादा है, इस बॉडी पर charge कम है, इस बॉडी पर charge ज्यादा है, इस बॉडी पर charge कम है। क्यों इस बॉडी पर charge ज्यादा है? क्योंकि इसकी सरफेस एरिया भी तो ज्यादा है, इसकी सरफेस एरिया कम है तो इसलिए कम charge है, इसकी सरफेस एरिया ज्यादा है इसलिए ज्यादा charge है। और मींस जो charge है वो सरफेस एरिया, सरफेस एरिया का मतलब है रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। मींस जिसकी रेडियस ज्यादा होगी उसकी सरफेस एरिया ज्यादा होगी तो उसका charge भी ज्यादा होगा, जिसकी सरफेस एरिया कम होगी उसकी रेडियस भी कम होगी तो charge भी कम होगा। यहां पर रेडियस कम तो charge कम, यहां पर रेडियस ज्यादा तो charge ज्यादा। मींस charge रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है, charge रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। ये इतना क्लियर है, charge रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। अब बस इतना समझिए कि charging by conduction method, conduction method से charge कब ट्रांसफर होता है, charge मींस दूसरी बॉडी पर कैसे charge ट्रांसफर हो जाता है, एक बॉडी से दूसरी बॉडी कैसे charge हो जाती है, charge कैसे इंड्यूस्ड हो जाता है, तो एक ही कॉन्सेप्ट को फॉलो कर होता है। जब ये दोनों बॉडी कांटेक्ट में आएंगी तब ही charge ट्रांसफर होगा, और जब तक ये दोनों बॉडी कांटेक्ट में नहीं आएंगी तब तक Conduction method से charge ट्रांसफर नहीं होगा। इसमें वही फॉलो होता है। वो कौन सा एक गाना है, touch me touch me touch me, तो वही टच मी वाला गाना है कि जब तक टच नहीं होगा तब तक charge ट्रांसफर नहीं होगा।
और जैसे ही टच हुआ charge ट्रांसफर हो गया। क्या टच करना जरूरी है? तो हाँ जरूरी है। दूसरा भी तरीका है, अगर ये टच ना करें तो हम इनको किसी वायर से कांटेक्ट में ला दें, वायर से कनेक्ट कर दें। अगर हम इन दोनों बॉडी को किसी वायर से कांटेक्ट में कनेक्ट कर दें, अगर हम वायर से कनेक्ट कर दें तब भी charge ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन कुल मिलाकर के कांटेक्ट तो होना ही चाहिए, चाहे वायर के माध्यम से कांटेक्ट हो चाहे डायरेक्ट कांटेक्ट हो, लेकिन कांटेक्ट होना चाहिए। जब कांटेक्ट होगा तभी charge ट्रांसफर होगा, उससे पहले नहीं होगा। चलिए देखिए, यहां पर हम लोग अब ये देखेंगे कि इस पर कितना charge होगा, इस पर कितना charge होगा। तो ध्यान से देखिए, एक बॉडी है जिस पर जिसकी रेडियस आर वन है, दूसरी बॉडी है जिसकी जिसका पर कितना charge है, are to charge है, सॉरी एक बॉडी है जिसका रेडियस आर वन है, दूसरी बॉडी है जिसका रेडियस are to है। इस पर charge क्यू वन है, इस पर charge क्यू टू है, और ये एक दूसरे से कांटेक्ट में नहीं है। लेकिन जब इनको हम कांटेक्ट में ला देंगे, जब हम स्विच को क्लोज कर देंगे तो charge ट्रांसफर होने लगेगा। इससे कुछ charge इस पर जाएगा, इसका या इसका इस पर आएगा, कुछ ना कुछ तो होगा। और जब कुछ charge इस पर चला जाएगा तो इसका charge कुछ कम हो जाएगा, इसका charge क्या होगा, कुछ ज्यादा हो जाएगा। तो इसका कितना charge हो जाएगा, मैं मान लेता हूं कि इस पर charge हो जाएगा क्यू वन डैश, इसका charge हो जाएगा क्यू टू डैश, इतना charge हो जाएगा। इसका charge पहले क्यू वन था, बाद में कितना हो गया, क्यू वन डैश हो गया। इस पर पहले charge क्यू टू था, बाद में charge कितना हो गया, क्यू टू डैश हो गया। कोई प्रॉब्लम नहीं। अब क्यू वन की वैल्यू कितनी होगी, क्यू टू की वैल्यू क्या कितनी होगी। यहां पर दो चीजें फॉलो होती हैं, दो नियम फॉलो होते हैं, उन दोनों नियम को मैं बता रहा हूं बहुत अच्छी तरीके से। एक आप लोग जान रहे हो, charge कंजर्वेशन लॉ तो फॉलो होगा ही होगा, charge कंजर्वेशन लॉ फॉलो होगा। और charge कंजर्वेशन लॉ क्या होगा, जितना पहले charge था उतना ही बाद में charge रहेगा, कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। charge कंजर्वेशन लॉ है, charge को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, केवल एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर ट्रांसफर किया जा सकता है। मीन्स पहले जितना charge था उतना ही charge बाद में रहेगा। पहले charge इस पर Q1 था, इस पर Q2 था, तो टोटल charge कितना था, Q1 plus Q2, ये टोटल charge था, इक्वल टू बाद में कितना charge हो गया, इस पर हो गया Q1 डैश और इस पर हो गया Q2 डैश, ये charge हो गया, पहले पर Q1 डैश, दूसरे पर Q2 डैश। ये charge कंजर्वेशन लॉ से हम एक इक्वेशन ये लिख सकते हैं। क्लियर। अब दूसरा चीज हम लोग जानते हैं जो charge होता है वह रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। अभी अभी हम लोगों ने देखा charge रेडियस के प्रोपोर्शनल होता है। मींस इसका charge जो Q1 डैश होगा, जो Q1 डैश जो charge होगा वो R1 के प्रोपोर्शनल होगा, और जो Q2 डैश होगा वो R2 के प्रोपोर्शनल होगा। तो अगर हम लोग इनका रेशियो निकालें तो इसका मतलब ये आ जाएगा R1 upon R2, R Q1 dash R1 के proportional, Q2 dash R2 के प्रोपोर्शनल, ये भी हमारा एक इक्वेशन बन जाएगा।
क्लियर? अब मैं आप लोगों को डायरेक्ट फार्मूला बताता हूं, ऐसा फार्मूला बताता हूं जिसे याद करना भी बहुत आसान है और इससे कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा। अब मैं बताता हूं D.k. star trick, इसी को कहते हैं D.k. star trick. देखो D.k. star trick, देखिए ध्यान से, इस पर कितना charge होगा Q one डैश, और इस पर कितना charge होगा, दोनों मैं लिख रहा हूं। देखिए इस पर कितना charge होगा, तो इसकी रेडियस कितनी है आर वन लिख सकते हो। इस पर कितना charge होगा, इसकी रेडियस लिख दो आर टू। उसके बाद ऐसे ही बॉक्स बनाओ, इतना सब लोग कर सकते हो। ऊपर लिखो टोटल charge, नीचे लिखो टोटल रेडियस। टोटल charge कितना है Q one plus Q two, Q one plus Q two, यही तो है टोटल charge. बटे में टोटल रेडियस कर दो, means R one plus R two कर दो, बस कुछ करने नहीं। यहां पर ऊपर टोटल charge, टोटल charge हो जाएगा Q one plus Q two और नीचे total radius means R one plus R two. देखो कितना आसान फार्मूला, कुछ करना ही नहीं है। ऊपर टोटल charge, नीचे टोटल रेडियस, वो total charge total radius. Q one पर निकालना है, क्यू वन डैश निकालना है तो आर वन कर दो, उसकी रेडियस कर दो। क्यू टू डैश निकालना है तो क्यू टू वाले की रेडियस कर दो, आर टू कर दो, गुणा कर दो, आंसर। कितना सिंपल तरीका है, इसे कहते हैं D.k. star trick. ये फार्मूला आपको कहीं किसी बुक में नहीं मिलेगा, किसी भी यूट्यूब चैनल को सर्च करके देख लीजिए, अगर ये मिल जाए तो, मिल जाए तो आप लोग ले आइए और बताइए कि सर ये वाला मेथड, ये तरीका इस यूट्यूब चैनल पर भी बताया गया है, देखिए इसको और बताइए। किसी भी यूट्यूब चैनल पर सर्च कीजिए इस चीज को, ओके। और अगर कहीं पर भी इसे नहीं बताया गया है, किसी भी बुक में ये नहीं दिया गया है, इतने आसान तरीके से मैं बता रहा हूं, तो आप लोग भी, सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए। आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करके, बहुत रिसर्च करके तब मैं इसे ला रहा हूं। ये समझिए एक एक टॉपिक पर कम से कम हजार हजार क्वेश्चन लगाया हूं, तब ये सार ट्रिक बनाया हूं मैं, तब ये सार ट्रिक बना करके और आप लोगों को ले आकर के दे रहा हूं। ये सार ट्रिक ऐसे नहीं बनती है। अगर ये फार्मूला जो मैंने आप लोगों को बताया ऐसा नहीं है, ये फार्मूला आप लोग नहीं बना सकते हो, आप लोग भी बना सकते हो। मैंने दो एक क्वेश्चन बताया, एक ये Q one plus Q two equal to Q one dash plus Q two dash, और यहां पर क्यू वन डैश बटे Q two dash equal to R one upon R two. इन दोनों को सॉल्व कीजिए और सॉल्व करके Q one dash Q two dash दो इक्वेशन है, दो अननोन है, तो दोनों के इक्वेशन को सॉल्व करके क्यू वन क्यू टू का मान निकालिए, यही आएगा। आप लोग इसकी प्रैक्टिस एक बार करना चाहो तो कर लो, इन दोनों को सॉल्व करो, क्यू वन डैश और क्यू टू डैश का मान निकालो, यही आ जाएगा।
क्लियर? तो आप सभी लोग अगर ये ऐसी ऐसी चीजें मैं बता रहा हूं जो कहीं आपको नहीं मिलेगी, तो सभी लोगों को वीडियो लाइक करना चाहिए और सभी लोग वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों में शेयर करो। क्लियर? अब मैं एक क्वेश्चन जो आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है, ये शायद आईआईटी 2016 में आया हुआ था, आईआईटी में आया हुआ है, अब मुझे सन याद नहीं है इस वजह से मैं नहीं लिखूंगा, ठीक है। अब यहां पर क्या था, एक स्फीयर दिया हुआ था जिसकी रेडियस कितनी है टू आर, दूसरा स्फीयर है जिसकी रेडियस कितनी है आर, एक टू आर है और एक आर है। एक पर 10 कूलाम charge है, दूसरे पर माइनस टू कूलाम charge है। इस पर माइनस टू कूलाम charge है, इस पर प्लस टेन कूलाम charge है। When they are connected, जब इनको कनेक्ट कर दिया गया, जब इनको कनेक्ट कर दिया गया तो फाइनल charge क्या होगा, देन फाइनल charge. तो इनको कनेक्ट करने के बाद इनका final charge Q one dash हो जाएगा, इसका हो जाएगा Q two dash. Final charge क्या होगा ये हमें निकालना है। ये आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है, जिसको ये पता था देख करके आंसर दे दिया था, और जिसको ये नहीं पता था चाहे जितना मेहनत करता रहे कभी नहीं लगा पाएगा। तो ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बता रहा हूं। Q one dash is equal to, देखिए ध्यान से, क्यू वन डैश निकालना है तो हम क्यू वन डैश निकालना है मतलब आर वन, उसकी रेडियस लिख दो, उसकी रेडियस लिख दो टू आर, उसके बाद ऐसे ही बॉक्स बनाओ, ऊपर क्या करना है टोटल charge, नीचे टोटल रेडियस। टोटल charge देखो प्लस दस माइनस दो, टोटल charge हुआ आठ कूलाम बटे टोटल रेडियस टू आर और आर जोड़ो थ्री आर, आर और आर कट गया, आठ कूलाम है ना, आठ कूलाम charge, नीचे आर ऊपर आर कट गया, ये कितना हुआ एट टू जा सिक्सटीन डिवाइडेड बाई थ्री कूलाम, ये हमारा आंसर आ गया। और Q2 पर चार, क्यू टू डैश कितना होगा ये भी हम लोग निकाल लेते हैं। Q two dash equal to Q two dash निकालेंगे तो क्यू टू की रेडियस, रेडियस कितनी है आर, उसके बाद में टोटल charge, टोटल charge कितना है दस और माइनस दो कितना होगा आठ कूलाम, और रेडियस टोटल कितनी होगी थ्री आर, आर और आर कट गया, कितना आया एट बाई थ्री कूलाम, ये आ गया। अच्छा, अब आंसर भी चेक कर सकते हो कि आंसर हमारा सही है या गलत है, क्योंकि charge कंजर्वेशन लॉ तो फॉलो होना ही चाहिए, पहले charge और बाद में charge इक्वल होना चाहिए। पहले charge क्या था कनेक्ट करने के पहले प्लस दस माइनस दो मतलब प्लस आठ कूलाम charge था, पहले कितना था प्लस का आठ कूलाम charge था, तो बाद में भी प्लस का आठ कूलाम charge ही होना चाहिए। तो यहां पर देखिए दोनों प्लस के ही हैं, कोई माइनस का तो है नहीं, तो यहां पर सिक्सटीन प्लस एट ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई थ्री मतलब दोनों को ऐड कर लो, Q one dash Q two dash दोनों को ऐड कर लो, तो ये ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई थ्री तब भी ये प्लस का आठ कूलाम ही आ जाएगा। दोनों को ऐड कीजिए आठ कूलाम charge आ जाएगा। क्लियर? तो इस त-, इसी तरीके से आप लोग इसको सॉल्व कीजिए, इसी तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं।
क्लियर? मैं इस पर बेस्ड क्वेश्चन जो है वो असाइनमेंट में दूंगा, वहां पर आप लोग लगाइएगा। असाइनमेंट को मैं Teligram पर दिया हूं, वहां से आप लोग देख लीजिए। अगर Teligram अभी तक आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से आप लोग जाकर के उसे ज्वाइन कर लीजिए। Teligram पर आप लोगों को असाइनमेंट मिल जाएगा, उस असाइनमेंट में इस पर बेस्ड कई सारे न्यूमेरिकल मिल जाएंगे, आप लोग उसको सॉल्व कीजिए। ओके, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट करना चाहो नोट कर लीजिए। Conduction method के बाद अब हम लोग देखेंगे friction method, charging by friction. Friction हम सब लोग जानते हैं, घर्षण। घर्षण कब होता है, फ्रिक्शन कब होता है? जब दो बॉडी को आपस में रगड़ा जाता है तभी फ्रिक्शन होता है। तो होता क्या है कि दो बॉडी को आपस में रगड़ने से एक बॉडी का इलेक्ट्रॉन निकल जाता है और वो दूसरी बॉडी में पहुंच जाता है, या दूसरी बॉडी का इलेक्ट्रॉन निकल करके पहली बॉडी में आ जाता है। मींस रगड़ने से इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर हो जाता है और इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर हो जाने से charge जनरेट हो जाता है। और जितने इलेक्ट्रॉन इस बॉडी से निकलेंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन तो इस पर जाएंगे। मींस इससे इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, मींस इस पर जितना पॉजिटिव आएगा उतना ही इस पर नेगेटिव आएगा। मींस अपोजिट charge जनरेट होगा, एक पर पॉजिटिव तो एक पर नेगेटिव। मींस रगड़ने से एक पर पॉजिटिव जनरेट होगा, एक पर नेगेटिव जनरेट होगा। हम लोग इसका प्रैक्टिकल भी जानते हैं कि अगर कॉम्ब जो होती है उस कॉम्ब को हम लोग बालों में बार बार कॉम्ब करें और बार बार कॉम्ब करने के बाद अगर कागज के छोटे छोटे टुकड़ों के पास ले आए तो कागज के टुकड़े उस कॉम्ब में चिपक जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कॉम्ब को बालों में रब करने से कॉम्ब के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बालों में चले जाते हैं। मींस वो कॉम्ब के इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं। मींस कॉम्ब जो होती है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड हो जाती है और जो कागज के छोटे छोटे टुकड़े रहते हैं वो नेगेटिवली चार्ज्ड होते हैं। उसके जब पास लाया जाता है तो उनके बीच क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स फील होता है। हम लोग इसको अभी अभी आप लोग बैठे हुए आप लोग करके देख सकते हो कि एक स्केल लीजिए, स्केल को बालों में रगड़िए और बालों में रगड़ने के बाद कॉपी के पेज के पास ले आइए, कॉपी का पेज देखिए स्केल में चिपक जाता है। ये क्या है? ये charge इंड्यूस्ड हो रहा है, तभी वो अट्रैक्शन फोर्स हो रहा है। charge इंड्यूस्ड हो रहा है और charge इंड्यूस हो रहा है किस मेथड से? Friction method से। और Friction method में जितना एक बॉडी पर पॉजिटिव आएगा उतना ही दूसरी बॉडी पर नेगेटिव आएगा। Means equal and opposite charge induced होता है। Charging by friction, friction method में equal and opposite charge generate होता है, इक्वल और अपोजिट charge जनरेट होता है। ओके, यहां पर when two bodies are rubbed, when two bodies are rubbed together, means जब दो बॉडी को रगड़ा जाता है, when two body rub together, electrons are transfer from one body to other body.
Electrons are transfer from one body to other body, making one body positively charged and other body is negatively charged. एक बॉडी पॉजिटिवली Charge होती है, दूसरी बॉडी क्या होती है, नेगेटिवली चार्ज्ड हो जाती है। ओके, तो ये हो गया charging by friction method. अब हम लोग देखेंगे charging by induction method. Induction में क्या होता है? इंडक्शन में क्या होता है कि Induction method या तो कंडक्टर के बीच होगा या एक कंडक्टर और एक डाइइलेक्ट्रिक मींस परावैद्युत पदार्थ के बीच होगा। एक कंडक्टर और एक डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल के बीच होगा या कंडक्टर के बीच होगा। तो ये जैसे Conduction method क्या था, Conduction method कंडक्टर के बीच ही होता था, लेकिन Induction method में एक कंडक्टर और एक डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल चल सकता है, कंडक्टर या डाइइलेक्ट्रिक के बीच, या तो दोनों कंडक्टर ही हों या दोनों डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल हो, परावैद्युत पदार्थ हो, या एक कंडक्टर हो एक डाइइलेक्ट्रिक हो, तब भी चल जाएगा। ठीक है, अब इसमें होता क्या है, इसमें क्या होता है, चलिए हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। Induction is the process, induction is the process by which a charged body can be used to create other charged bodies without touching then them और लॉसिंग इट्स बोन charge. आप लोगों को कुछ नहीं समझ में आया होगा, मुझे मालूम है। चलिए देखिए, यहां पर एक स्फीयर है, यहां पर एक स्फीयर है, इसमें कोई charge नहीं है। एक स्फीयर है जिसमें कोई charge नहीं है, कोई charge नहीं है, लेकिन ये कंडक्टर है। ये किस मेथड मटेरियल का है? कंडक्टर का है। ये कंडक्टर है और कंडक्टर में बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं और फ्री इलेक्ट्रॉन आवारा लोगों की तरह घूमते रहते हैं। मींस बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं जो लगातार घूमते रहते हैं, जहां चाहेंगे वहां चले जाएंगे, आव-, मतलब एक तरीके से आवारा होते हैं, कोई उस पर रोक टोक नहीं होती है। और ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, होते कहाँ हैं? सरफेस पर नहीं होते हैं। ये चीज आप लोग जान लीजिए कि जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बॉडी के अंदर होते हैं और बॉडी के अंदर होते हैं। अगर वो ना पॉजिटिवली Charge है ना नेगेटिवली Charge है, जितने पॉजिटिव होंगे उतने नेगेटिव होंगे। मींस इसके अंदर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, जितने पॉजिटिव उतने नेगेटिव, जितने पॉजिटिव उतने नेगेटिव, जितने पॉजिटिव होते हैं उतने नेगेटिव होते हैं। इस तरीके से बहुत सारे free electron, electron means negative और पॉजिटिव charge इसके अंदर रहता है। कंडक्टर के अंदर बहुत सारे नेगेटिव और पॉजिटिव charge होते हैं। क्लियर?
और इस कंडक्टर, जब इस कंडक्टर के पास कोई चार्ज्ड बॉडी आती है, जब कोई चार्ज्ड बॉडी आती है, हम, हमने पॉजिटिव charge ले लिया, नेगेटिव भी हो सकता है, तो मान लीजिए कोई पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी आई, और जब पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी आएगी और पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी यहाँ टच नहीं कराना है, इसके पास में आया, पॉजिटिवली चार्ज बॉडी जैसे ही यहां पर आई वैसे ही ये नेगेटिव charge जो है, नेगेटिव charge मींस आवारा charge, फ्री इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन है, आवारा इलेक्ट्रॉन है, ये जैसे पॉजिटिव charge को देखेंगे वैसे ललचा जाएंगे और ये जिस पॉजिटिव के साथ बैठे हैं उस पॉजिटिव को छोड़ करके भाग जाएंगे। मींस ये पॉजिटिव किसको अट्रैक्ट कर लेगा, नेगेटिव को, electron, negative means free electron को अट्रैक्ट कर लेगा। ये फ्री इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाएंगे, ये फ्री इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे और जो यहां फ्री इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और ये पॉजिटिव किसको रिपल कर देगा, पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपल करेगा। जब इलेक्ट्रॉन नेगेटिव यहां आ जाएंगे तो पॉजिटिव इधर आ जाएंगे, तो पॉजिटिव इधर आ जाएंगे। क्या सारे नेगेटिव आ जाएंगे, सारे पॉजिटिव यहां आ जाएंगे? तो नहीं, जितनी इसकी औकात होगी उतने को ही तो अट्रैक्ट कर पाएगा। अगर इसके अंदर 100 इलेक्ट्रॉन हैं और यहाँ एक कूलाम charge है या थोड़ा सा charge है, जब थोड़ा सा charge है तो थोड़े से इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर पाएगा। ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, ज़्यादा charge बॉडी ले आएंगे, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, और ज़्यादा ले आएंगे तो और ज़्यादा इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट करेगा। मीन्स कुछ ना कुछ यहाँ के अंदर भी होंगे, कुछ इसके अंदर भी होंगे, कुछ इधर आ जाएंगे, कुछ इधर। जो आवारा इलेक्ट्रॉन थे वो इधर आ गए, क्यों? क्योंकि वो पॉजिटिव को देख गए और देख करके ललचा गए, वो इसके पास चले आए, इसके पास चले आए, इससे मिलने के लिए यहां चले आए। और ये पॉजिटिव charge बॉडी थी, ये यहां पर रखी हुई थी और ये हमारा इलेक्ट्रॉन इसको देख करके ललचा गए और इसके पास चले आए, इलेक्ट्रॉन इधर चला आया, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद क्या हुआ कि इनको छोड़ करके, इन पॉजिटिव charge को बेचारों को छोड़ करके इलेक्ट्रॉन चला गया, ये हमारा इलेक्ट्रॉन इनको छोड़ करके चला गया, तो ये बेचारे बहुत परेशान थे, बहुत परेशान थे, बहुत परेशान थे, सिर पकड़ करके रो रहे थे। तो मैंने क्या किया कि इनको अर्थ से कनेक्ट कर दिया, अर्थ से कनेक्ट कर दिया। और जब अर्थ से कनेक्ट कर दिया तो अर्थ से इलेक्ट्रॉन आएगा, क्योंकि अर्थ में इलेक्ट्रॉन का भंडार है, वो अर्थ से इलेक्ट्रॉन आएगा और ये सबको अर्थ में लेकर के चला जाएगा। मींस अर्थ से इलेक्ट्रॉन आकर के इसको न्यूट्रल कर देगा, इसको क्या कर देगा, न्यूट्रल, न्यूट्रल कर देगा। या ये समझो कि ये सारे के सारे पॉजिटिव बेचारे रो रहे थे क्योंकि हमारा इलेक्ट्रॉन इधर चले गए, ये सब के सब पॉजिटिव charge बचे, ये सब के सारे पॉजिटिव charge कहां चले गए, अर्थ में चले गए, इनका काम खत्म हो गया। ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन यहां चले गए, इनका काम खत्म। और जब इनका काम खत्म हो गया तो हुआ क्या, जब इनका काम खत्म हो गया उसके बाद ये चार्ज्ड बॉडी, ये Induction method में, Induction method में एक ये होता है इंडक्शन, इंडक्शन प्रेरण, इंड्यूस्ड हो रहा है, इंडक्शन हो रहा है, मीन्स ये दूर ही रहेगा, ये टच नहीं हो। जैसे Conduction में आप लोगों ने देखा था कि उसमें टच हो रहा था, तो कौन सा गाना फॉलो हो रहा था? Touch me touch me touch me. यहां पर कौन सा होगा? Don't touch me, don't touch me, don't touch me, means ये इसको टच नहीं करेगा। इसने आया, दिखाया और दिखा करके चला गया, आया, दिखाया और दिखा करके चला गया। और जब ये चला गया तो ये तो चला गया यहां अर्थ में, और जब ये चला गया तो अब ये इलेक्ट्रॉन का क्या होगा? इन इलेक्ट्रॉनों का क्या हुआ? ललचा तो गए, जैसे ही देखा वैसे ललचा गए, यहां पर आ गए, लेकिन ये आया, दिखाया और चला गया। फिर इन इलेक्ट्रॉनों का क्या होगा? तब ये इलेक्ट्रॉन क्या हुआ? तब ये इलेक्ट्रॉन इधर उधर भटकने लगे, इसके अंदर आए। जब इसके अंदर आए तो इसके अंदर आकर के ये रहेंगे तो किसके साथ रहेंगे? इन्होंने सबसे पहले इसको देखा तो इधर आए थे, उसके बाद वापस लौट करके गए तो वापस लौट करके गए कि जिसके साथ थे उनके साथ रहेंगे, लेकिन वो जिसके साथ थे वो मिले नहीं, वो अर्थ में चले गए, वो अर्थ में चले गए। तो अब ये जो बचे हुए हैं ये किसके साथ रहेंगे अंदर? अब ये इसके साथ अंदर नहीं रह पाएंगे, किसी का साथ नहीं है जिसके साथ वो घर में रह पाए, अंदर रह पाए, तो इसलिए ये बाहर भटकते रहते हैं। ये क्या होता है? ये चार्जेस जो होते हैं ये बाहर भटकते रहते हैं और अंदर इस तरीके से जितने थे उतने हैं। ये इलेक्ट्रॉन बाहर भटकते रहते हैं, मीन्स ये एक्सेस charge हो जाता है, ये एक्सेस charge, एक्स्ट्रा charge हो जाता है। क्लियर? अब ये पूरी बॉडी क्या हो गई? अब ये पूरी बॉडी नेगेटिवली चार्ज्ड हो गई। देखो हमारे पास कौन सी थी? Charge बॉडी थी, पॉजिटिव charge बॉडी थी, पॉजिटिव charge बॉडी थी, और यहां से पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट हो गया। मैंने Conduction method में ही बताया था कि Induction method से हम लोग पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट कर सकते हैं। यहां देखिए पॉजिटिव charge से नेगेटिव charge जनरेट हो गया। मीन्स यहां से हमें यह सीखने को मिलता है कि जब कोई आए और कोई दिखे तो उसकी तरफ हमें अट्रैक्ट इतनी जल्दी से नहीं होना चाहिए। जिसके साथ हो उसके साथ खुश रहो, नहीं तो फिर कहीं के नहीं होगे, पता लगेगा किनारे किनारे घर के बाहर बाहर भटकना पड़ेगा। यहां पर इलेक्ट्रॉन भटक रहा है, यहां पर इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट किया, पॉजिटिव charge को अर्थ कर दिए तो अर्थ में चला गया, ये इलेक्ट्रॉन यहां पर घूम रहा है, मींस ये नेगेटिवली चार्ज हो गया, ये इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, ये एक्सेस charge हो गया। और ये rod does not lose any electron. बिल्कुल भाई, रॉड कहां लॉस किया, रॉड तो आया, दिखाया और चला गया, तो इसलिए ये पॉजिटिव charge का कोई लॉस नहीं हुआ। रॉड, ये rod does not lose any electron, कोई इलेक्ट्रॉन लॉस नहीं किया, किसी भी इलेक्ट्रॉन, कोई इलेक्ट्रॉन लॉस ही नहीं हुआ, कोई इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ ही नहीं।
मीन्स इसका कोई charge लॉस नहीं हुआ, इसके charge पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा क्योंकि कांटेक्ट ही नहीं हुआ, तो फर्क कहां पड़ेगा। क्लियर। अब एक बात यहां पर यह आती है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, किसी भी बुक में नहीं मिलेगी, किसी भी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगी, ये अपने इस यूट्यूब चैनल और अदर यूट्यूब चैनल में जो डिफरेंस है वो मैं बताने वाला हूं। अब मैं बताने वाला हूं D K star trick, D K star trick या D.k.star फार्मूला। देखिए यहां पर जो charge इंड्यूस्ड हुआ वो charge कितना इंड्यूस्ड होगा। अब ये चीज ध्यान से सुन लो कि अगर ये कंडक्टर है, अगर ये कंडक्टर है, अगर ये ये दोनों कंडक्टर है, अगर ये कंडक्टर हैं, दोनों अगर कंडक्टर हैं तो इक्वल charge जनरेट होगा। जितना charge यहां इस ये है, जितना charge ये है उतना ही charge इंड्यूस्ड कर देगा। कब? जब कंडक्टर है। लेकिन अगर ये कंडक्टर नहीं है, अगर ये डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल है, अगर ये डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल है तब क्या होगा? तो अगर ये डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल है, ये इसी टाइप के न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं कंपटीशन एग्जाम में, इसलिए ध्यान समझिए। अगर ये डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल है तो अगर कंडक्टर है तो सेम charge जनरेट होगा, लेकिन अगर ये डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल है तो इस पर charge जो जनरेट होगा, मैं मान लेता हूं कितना charge जनरेट होगा, क्यू डैश। यहां पर ये कितना charge था, ये charge था क्यू नॉट, ले लेता हूं कितना charge था, क्यू नॉट। और यहां पर जो जनरेट हुआ charge, जो जनरेट हो गया charge, वो कितना जनरेट हुआ, क्यू। और क्यू की वैल्यू होती है minus Q naught one minus one by K. ये फार्मूला होता है। इस फार्मूले, ये फार्मूला आपको कहीं नहीं मिलेगा, ऐसा फार्मूला है ये। तो ये के यहां पर क्या है, के एक कांस्टेंट है जिसे परावैद्युत नियतांक डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहते हैं, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। सभी चैनल को देखिए, सभी बुक को देखिए, और अगर ये फार्मूला मिल जाए तो मुझे ले आकर के दिखाइए कि यहां पर ये फार्मूला मिल गया। और अगर नहीं मिलता है तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल का subscribe नहीं किया तो सभी लोग subscribe कीजिए। आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रहा हूं, बहुत रिसर्च करके ले आ रहा हूं। इस ये फार्मूला सही है गलत, मैं एक सेकंड में प्रूफ कर देता हूं। देखिए हम लोग ये जानते हैं कि कंडक्टर के लिए, चालक के लिए, कंडक्टर के लिए डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट के की वैल्यू होती है इनफाइनाइट, हम सब लोग जानते हैं। अभी आगे इस चैप्टर में बहुत जगह यूज होगा।
तो कंडक्टर के लिए के की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, तो इनफाइनाइट रख दो। इनफाइनाइट जब यहां पर रखोगे तो वन अपान इनफाइनाइट जीरो हो जाएगा, और जब ये जीरो हो गया तो ये बचा वन माइनस जीरो, मतलब ये वन हो गया, मतलब क्यू की वैल्यू क्यू डैश के, क्यू की वैल्यू क्यू नॉट के बराबर हो जाएगी, क्यू की वैल्यू क्यू नॉट के बराबर हो जाएगी। और मैंने पहले ही बताया कि अगर कंडक्टर है तो जो charge इंड्यूस्ड होगा वो क्यू नॉट के बराबर होगा, क्योंकि सेम charge जनरेट हो जाता है, इक्वल charge जनरेट हो जाता है। ओके, और ये माइनस माइनस ये शो कर रहा है कि अगर ये बॉडी पॉजिटिव है तो नेगेटिव charge जनरेट होगा, अगर ये नेगेटिव होगा तो ये कौन सा charge जनरेट हो जाएगा, पॉजिटिव charge जनरेट हो जाएगा। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये तीनों मेथड हो गए आज ही, charging by friction भी, charging by induction भी और charging by Conduction भी हम लोग देख चुके हैं। क्लियर। अब बस एक चीज और आप लोगों को बता देता हूं मैं, एक चीज आप लोग और सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग एक चीज ये जानते हो, मैं कुछ भी लिखूंगा नहीं, बस सिर्फ आप लोगों को सुनना है। charge को शार्प पॉइंट पसंद है। ऐसे ही देखो, अगर मान लीजिए कि इस तरीके से कोई बॉडी है, मान लीजिए कि इस तरीके की कोई बॉडी है और इस पर अगर क्यू charge दे दिया जाए तो वो charge यहां पर आकर के ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा, यहां कुल भी रहेगा लेकिन यहां पर कम रहेगा charge, यहां पर charge कम रहेगा, यहां पर charge सबसे ज्यादा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह charge को शार्प पॉइंट पसंद है। बस इसको याद रखो, बेबी को बेस पसंद है, आप सबको याद होगा, हमें मालूम है। तो जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह charge को शार्प पॉइंट पसंद है। जिस तरह बेबी को बेस पसंद है उसी तरह charge को शार्प पॉइंट पसंद है। charge वहां पर ज्यादा स्टोर होता है, वहां पर ज्यादा रहता है जहां शार्प पॉइंट होता है। हम लोग भी जानते हैं, जैसे बिजली वगैरह जो गिरती है, जब बिजली गिरती है हम लोग घरों के ऊपर, घर के ऊपर या मंदिर के ऊपर क्या लगा रहता है, एक त्रिशूल जैसा लगा रहता है, त्रिशूल जैसा एक रॉड लगा करके रखते हैं कि बाहर से जो लाइटिंग होगी, जब लाइटिंग आएगी तो वो उसी पॉइंट पर आएगी। क्यों? क्योंकि charge को शार्प पॉइंट पसंद है तो charge शार्प पॉइंट पर ही इकट्ठा होगा, और जब शार्प पॉइंट पर यहां पर आता है तो वो इसके माध्यम से, रॉड के माध्यम से ले जाकर के अर्थ में कनेक्ट कर देते हैं, तो सारा का सारा charge कहां चला जाता है, अर्थ में चला जाता है। फिलहाल अभी हमारा वो टॉपिक नहीं, इसको पढ़ेंगे हम लोग, लेकिन आगे चल करके पढ़ेंगे, यहां पर हमारा ये टॉपिक नहीं है, इस वजह से बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। एक और होता है वेंडी ग्राफ जनरेटर।
वेंडीग्राफ जनरेटर क्या होता है कि वेंडीग्राफ जनरेटर कुछ इस तरीके से होता है गोल, और इसमें क्या होता है, Van de Graaff generator high charge store रहता है, यहां पर बहुत सारा charge स्टोर रहता है। ये म्यूजियम वगैरह में मिल जाता है, आप लोग मूवी में देखे होंगे, मूवी में देखे होंगे। और जो लड़कियां होती हैं वो लड़कियां इस तरीके से जा करके म्यूजियम वगैरह जब जाती हैं, ये लड़की, हाँ बहुत बढ़िया बनी, जब ये लड़कियां म्यूजियम वगैरह में जाती हैं तो सबसे पहले वेंडीग्राफ जनरेटर पर जाती हैं, और वेंडीग्राफ जनरेटर पर जा करके अपना हाथ उठा करके वेंडीग्राफ जनरेटर पर इस तरीके से रख देती हैं। और जब हाथ जैसे रखती हैं, जैसे ही हाथ रखती हैं, उनके सारे बाल इस तरीके से खड़े हो जाते हैं, सारे बाल इस तरीके से खड़े हो जाते हैं। हाँ, अब सुंदर दिख रही है, बहुत बढ़िया। अब सारे बाल इस तरीके से खड़े हो जाते हैं और बन जाती है भूतनी। और जब भूतनी बन जाती हैं तब फोटो खिंचवाती हैं, और तब फोटो खिंचवा करके उसको डीपी लगाती हैं, और डीपी लगाने के बाद एक से एक कमेंट उन पर मिलते हैं कि एकदम चुड़ैल लग रही हो, एकदम भूतनी लग रही हो, और ये सुन सुन करके बहुत खुश होती हैं। चलिए फिलहाल आप लोग इसी तरीके से पढ़ते रहिए। आप लोग बस इसको इसमें इतना याद रखिएगा कि charge सबसे ज्यादा शार्प पॉइंट पर ही आता है। अच्छा, ऐसा क्यों हो जाता है, उनके बाल इस तरीके से खड़े क्यों हो जाते हैं? क्योंकि ये जो charge जाता है उनकी बॉडी में, वो charge कहां पर जाएगा? सबसे ज्यादा शार्प पॉइंट पर, और बाल से ज्यादा शार्प पॉइंट नहीं होता है, तो इसलिए पॉजिटिव charge जब यहां जाएगा, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो सब एक दूसरे को रिपल करेंगे, और रिपल करने के कारण ये क्या होंगे, खड़े हो जाएंगे। बाल से ज्यादा शार्प पॉइंट और कोई नहीं होता, इसलिए सारे charge, अ, यहां पर आ जाते हैं। क्लियर? अब हम आप लोग इसको इसी तरीके से इसको नोट्स बनाइए और प्रॉपर तरीके से इसको लर्न कीजिए। ओके, आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो और इसी तरीके से आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you so much. Video को अगर अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए। All the very best.